तो चलिए देखते हैं लखनऊ वर्सेस गुजरात के बीच जो मुकाबला खेला जाएगा। इन दोनों नए टीम के बीच जब मुकाबला होता है तो देखने में मजा आता है। दोनों टीमों में प्लेयर जो वो काफ़ी धमाकेदार है। तो सीधा मैं पाँच से सात मिनट का ही वीडियो बनाऊंगा, सीधे कॉम्बिनेशन पे बात करूंगा, क्या इस टीम से हम लोग एसएल खेल सकते हैं या फिर इस टीम पे कुछ कमी है। बाकी हम लोग डिस्कस करके इस मैच में एसएल खेलने वाले हैं। लास्ट टाइम जब लोकेश राहुल इनके खिलाफ खेला था तो जीरो पे आउट हो गए थे मोहम्मद शमी के गेंद पे। शुरुआती तीन झटके लगातार दिए थे यहाँ पर मोहम्मद शमी ने। तो क्या फिर से लखनऊ बिखरती हुई नजर आएगी या इस बार लेगा ये बदला? तो सारी बात करेंगे, बस एक स्कोर कार्ड हम लोग देखेंगे जो दोनों टीम आपस में टकराई थी उनके बारे में पहले चलिए हम लोग बात करते हैं। लेकिन सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण है हमारे टेलीग्राम चैनल में आपको जुड़ना। तो दोस्तों हमारे टेलीग्राम चैनल में जो आपको जुड़ना है, जहां पर आपको फाइनल टीम फाइनल अपडेट मिलेगी और बहुत सारे डोमेस्टिक मैच का भी आपको टीम मिलेगा। तो यहां पर आपको क्लिक करना है, जहां पर मैंने गोल घेरा किया है, इस पर जैसे क्लिक करोगे यहां पर देख सकते हो Teligram channel link यहां पर आपको दिखाई देगा। यहीं हरे वाले पे, ये ब्लू वाले पे जैसे क्लिक करोगे सीधे हमारे टेलीग्राम चैनल पे चले जाओगे, वहां पर आपको फाइनल टीम बहुत सारा आपको फायदा मिलने वाला है। तो इसलिए हमारे टेलीग्राम चैनल को आपको बिल्कुल ज्वाइन कर लेना चाहिए। तो दोस्तों यहाँ पर देख सकते हो लखनऊ वर्सेस गुजरात के बीच जब मुकाबला खेला गया तो यहाँ पर देखो लोकेश राहुल यहाँ पर जीरो पे आउट हो गए। किसने? मोहम्मद शमी ने। क्विंटन डिकॉक भी यहाँ पर सस्ते पे आउट हो गए थे। क्विंटन डिकॉक पे हम लोगों ने रिस्क लिया था तो ये भी आउट हो गया था और हम लोग का कैप्टन लोकेश राहुल ही था, वो भी आउट हो गए थे। इनके अलावा लुइस यहाँ पर देख सकते हो वरुण एरोन के गेंद पे आउट हो गए। मनीष पांडे आए, फिर से शमी ने मनीष पांडे को आउट किया, यानी कि काफ़ी आक्रामक तरीका से इनको ऑल आउट करते गया और आखिरकार इन्होंने एक सौ अंठावन रन ये बदोनी और दीपक हुड्डा के बल पे बना पाए, लेकिन काफ़ी मुश्किल में डाल दिया था। गेंदबाजी देखोगे तो यहाँ पर मोहम्मद शमी ने तीन विकेटें, राशिद खान एक और वरुण अरुण ने दो विकेटें लेके थे। क्या गजब की गेंदबाजी किया था। इस मैच में हार्दिक पांड्या ने चार ओवर की गेंदबाजी किया था, लेकिन अब जो मुकाबला खेला जाएगा वहाँ पर हार्दिक पांड्या गेंदबाजी नहीं कर रहे हैं, एक एक्स्ट्रा गेंदबाज खेला खिला रहे हैं, तो जिनसे इनसे गेंदबाजी का जो करने का मादा है वो तो खत्म हो चुका है, ये बल्लेबाजी करेंगे। इधर से भी शुरुआती झटके लगे, शुभमन गिल और विजय शंकर सस्ते पे निपटे, डी चमीरा ने दिया झटका। रिद्धि यहाँ पर मैथ्यू वेड खेले थे और इन्होंने तीस रन रुक कर खेला, इस वजह से तीस रन खेल पाए, नहीं तो मुश्किल था। तो दोनों टीमों के पास जो है ना गेंदबाज काफ़ी बढ़िया है, तो एक लो स्कोरिंग मुकाबला भी हो सकता है। और अब जो पिच की बात की जाए तो अब सेकेंड इनिंग में बल्लेबाजी करना मुश्किल है। पहले सारे लोग क्या करते, टॉस जीतकर पहले गेंदबाजी, वो सबसे बढ़िया फैसला रहता था, लेकिन अब वो फैसला लगभग समाप्त होता जा रहा है। हार्दिक पांड्या तैंतीस जड़े, मिलर ने यहाँ पर तीस, राहुल तेवतिया हमेशा की तरह आक्रामक खेले, चौबीस में चालीस जड़ दिए। गेंदबाजी देखोगे तो यहाँ पर दो विकेट डी चमीरा ले गए, आवेश खान एक विकेट, कुणाल पांड्या एक विकेट और दीपक हुड्डा ने तीन ओवर की गेंदबाजी की। हालांकि पिटाई पड़ी, लेकिन इन्होंने एक विकेट महत्वपूर्ण ले गए। लेकिन हम लोग चलिए बात करेंगे कॉम्बिनेशन पे, वहाँ पर डिस्कस करेंगे कौन सा गेंदबाज को लेंगे जो कौन सा गेंदबाज को आउट कर सकता है। तो ये ज़रूरी होगी कि जो गेंदबाज को हम लोग लेंगे तो उनके आगे वाले बल्लेबाज को जो उनको खतरा होता है, तो किनको लेंगे तो उन बल्लेबाज पे रिस्क ले लेंगे। अगर यदि उस बल्लेबाज को ले रहे हैं तो इस गेंदबाज को पिक नहीं करेंगे।
तो दोस्तों दोनों टीमों के लास्ट मैच का भी स्कोर कार्ड आप देख लेना, क्रिक बस से तो आसानी से देख सकते हो, सारे स्कोर कार्ड है, मैं ज़्यादा टाइम लेके फ़ायदा नहीं, क्योंकि अब पता चलेगा बैटिंग लाइनअप क्या है। वैसे तो मुझे याद है तो मैं आपको बता ही दूंगा अभी कॉम्बिनेशन वक्त, लेकिन सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण हमारे अभी तक यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हो तो जल्दी से जाकर सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि Dream11 से रिलेटेड कोई भी अपडेट आता है मैं सबसे पहले इन्फॉर्मेशन देता हूँ। इनके अलावा कुछ जानकारी लेना हो इंस्टाग्राम पे मैसेज करो, मैं वहाँ पर सारे लोग का रिप्लाई भी देता हूँ, वो भी बेहतर तरीका से। तो दोस्तों यहाँ पर देखा जाए एक टीम जो मैं ऑलरेडी बना के रखा हूँ, इस पर क्या कमी है, क्या कमी को दूर करना चाहिए और हम लोगों के एसएल खेल लेना चाहिए। तो दोस्तों यहाँ पर देखा जाए तो मैंने लोकेश राहुल, क्विंटन डिकॉक दोनों को यहाँ पर पिक किया। अब यहाँ पर देखा जाए रिद्धिमान शाह का भी ऑप्शन कोई बुरा नहीं, काफ़ी बढ़िया लय में दिखाई दे रहे हैं। इनका डेविड मिलर, दीपक हुड्डा, शुभमन गिल को यहाँ पर पिक किया हूँ। Hardik Pandya, Krunal Pandya, Jason Holder, Jason Holder के ऊपर चाहो तो रिस्क ले भी सकते हो, मुझे ऐसा लगता है। मोहम्मद शमी को पिक नहीं किया, राशिद खान, आवेश खान और यहाँ पर मोहसिन खान को पिक किया हूँ। अब यहाँ पर टीम पे देखो, अगर यदि मोहम्मद शमी को पिक कर रहे हो तो लोकेश राहुल और क्विंटन डिकॉक दोनों में से किसी एक के ऊपर रिस्क लो, और अगर यदि बड़ा रिस्क लेना चाहते हो तो दोनों के ऊपर रिस्क ले सकते हो, या फिर ऐसा भी कर सकते हो कैप्टन वॉइस मत दो और दोनों को यहाँ पर पिक कर लो और मोहम्मद शमी को यहाँ पर चाहो तो पिक कर सकते हो, अगर यदि मोहम्मद शमी को पिक कर रहे हो तो, क्योंकि मोहम्मद शमी शुरुआती झटके देंगे, फिर दूसरी बात है कि डेथ ओवर में गेंदबाजी करेंगे तो हो सकता है ये शुरुआती झटके ना दे, डेथ ओवर में विकेटें ले जाए, तो इस वजह से चाहो तो पिक भी कर सकते हो। तो वो तो टॉस के वक्त हम लोग पता करेंगे और पिच का जो पूरी तरह से हाल पता चलता है वो टॉस के बाद ही पता चलता है। सेम इसी प्रकार से गुजरात की तरफ से, लखनऊ की तरफ से देखोगे तो डी चमीरा ही मोहम्मद शमी वाला काम करते हैं, ये भी शुरुआती झटके देने की क्षमता रखते हैं। तो इन दोनों को अगर यदि पिक करोगे तो ऊपरी क्रम के ओपनर जो है उस पर थोड़ा सा ध्यान आपको देना चाहिए। लोकी फर्गूसन बीच में विकेटें निकालते हैं, राशिद खान जैसे स्पिन से विकेटें निकालते हैं, ये फास्ट गेंदबाजी से विकेटें निकालता है और बीच पे, तो थोड़ा सा इस पर फोकस करना चाहिए। अब देखो कैप्टन वाइस की बात की जाए तो देखो कौन सबसे बेहतर हो सकता है। लोकेश राहुल से बेहतर सेफ और सटीक कैप्टन तो कोई हो ही नहीं सकता। वाइस के लिए देखो मोहम्मद शमी को पिक करोगे तो क्विंटन डिकॉक पे थोड़ा सा आपको नज़र रखना है। दूसरी बात है कि यहाँ पर डी चमीरा को पिक नहीं कर रहे हो तो शुभमन गिल भी यहाँ पर वॉइस के लिए बेहतर ऑप्शन हो जाएंगे। तो अब मैं बात करता हूँ ये जो टीम मैं बनाया हूँ क्या इसमें कुछ कमी है, अगर यदि आपको लगता है तो कमेंट करके ज़रूर बताना, क्योंकि इस टीम से मैं चाह रहा हूँ एसएल खेलने के लिए, लेकिन इस पर कुछ तो बदलाव होगा ये तो तय है लाइनअप के बाद। तो फिलहाल के लिए दोस्तों इस मैच पे ज़्यादा डिस्कस करके फ़ायदा नहीं, बस आप खुद से एक से अधिक टीम बना रहे हो तो एक एक करके डिस्कस करो, बेहतर लाएगा। अब जो ऐसा वक्त आ गया आप एक से बीस तक टीम बनाओगे तो ज़्यादा आपको परेशानी नहीं होगी, क्योंकि ज़्यादा बदलाव नहीं हो रहे हैं और सारे प्लेयर के बारे में आपको पता चल चुका है कौन कब बैटिंग के लिए आ रहे हैं। तो आप लोग एक से ज़्यादा टीम ट्राई करो, ज़्यादातर ये बेहतर रहेगा। तो दोस्तों फिलहाल के लिए हमारा ये टीम है, लगभग मैं इसी टीम से आज सोच रहा हूँ एसएल खेलने का, तो आपको आपका क्या राय है वो ज़रूर देना। तो फिलहाल के लिए मैं अपने वीडियो को यहीं समाप्त करता हूँ, सीधा मिलता हूँ इस मैच के अपडेट के साथ, और अदर कोई डोमेस्टिक मैच कवर करता हूँ तो उनके कवर करने के अपडेट के साथ भी।